डिक्टेशन स्टार्ट होगी पांच सेकिंड बात येस लेसन नमबर तेरा महोदे यह भी खयाल किया गया है कि जो व्यक्ति समाज में काम करता है चाहे आविशकार का काम करे चाहे दूसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक कि समाज का सहयोग या समाज ने जो परिशरम किया है या कुछ आविशकार किया है उसका उपयोग उसको हासिल ने हो उसका उपयोग वहे ने कर सके इसलिए जब भी कोई व्यक्ति किसी वस्तू का आविशकार करता है तो आविशकार करने में ने केवल उसका अपना परिशरम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे विज्ञान के छेक्तर में या टेक्नोलोजी के छेक्तर में या किसी अन्य चेक्तर में उस सबसे भी वहे लाभानवित होता है इसलिए जब हम किसी आविशकार के अधिकार की रक्षा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी खयाल हमारे दिमाग में आता है जिस व्यक्ती ने समाज की साहाईता से आविशकार किया है उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिले लेकिन माननिय मंत्री जी ने भी कहा है कि पैटेंट लो इस सिद्धान्त पर आधारित होना चाहिए पाई पिराचेंज मैं समझता हूँ कि पैटेंट लो के पीछे दो सिद्धान्त निस्चित है पहला सिद्धान्त तो यह है कि जो व्यक्ति परिशरम करके दन लगाकर अपना दिमाग लगाकर के किसी वस्तु का आविशकार करता है उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिकारों की जहां रक्षा होनी चाहिए उसके साथी साथ जैसा मैंने अभी कहा है कोई व्यक्ति समाज में खाली में काम नहीं करता है वरन पिछले समाज के लोगों ने जो जो काम किये होते हैं चाहे विज्यान के छेक्तर में या टेक्नोलोजी के छेक्तर में या किसी अन्य छेक्तर में और जिनके आधार पर वह कोई आविशकार करता है उसको उसका प्रतीफल तो मिले लेकिन जो परिनाम हो उसका प्रतीफल समाज को भी मिलना चाहिए मंत्री महोदे ने कहा है कि जो यह सिद्दान्त है वह भी इस विदेयक के पीछे स्तापित किया गया है और इस बात का खयाल रखा गया है कि जहां हम किसी व्यक्ति के आविशकार कि जो अधीकार हैं चाहे धन के उपारजन का अधीकार हो या परतिस्था प्राप्त करने का अधीकार हो उसे परतिस्था का और चाहे धन का दोनों का लाब व्यक्ति विशेश को भी मिले स्टॉप में उसे परतिस्था प्राप्तिस्तय विश donor प्रें घविशक्तिकि का यवधिया podrाइन नहीस ाानी मिले स्टॉप